नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्को न्यूज़ में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश लेखपाल की नई भर्ती की। दोस्तों, जितने भी छात्र उत्तर प्रदेश के लेखपाल भर्ती का इंतज़ार बहुत समय से कर रहे हैं और 2014-15 के बाद लेखपाल भर्ती अभी तक नहीं आई है, लगभग 4-5 सालों से लेखपाल के इंतज़ार में बहुत से बच्चे बैठे हुए हैं, तो उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी ये आज प्राप्त हुई है। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अंदर लेखपाल के 8000 पदों पर नई भर्ती आने वाली है। दोस्तों, ये बिल्कुल सत्य न्यूज़ है और ये आज ही छपी है न्यूज़। लेखपाल के 8000 रिक्त पदों पर एक साथ भर्ती करने की तैयारी। और दोस्तों, ये भर्ती जो करेगा वो यूपी ट्रिपल एस सी उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को ये भर्ती दी जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं, राजस्व लेखपाल के रिक्त पदों को भरने के पिछले तीन वर्षों से चल रही कार्यवाही बेमतलब साबित हुई है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने राजस्व परिषद से जून 2020 तक रिक्त पदों की भर्ती का नया प्रस्ताव मांग लिया है। जी हाँ दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, इस लाइन को पढ़ लीजिए, यही इसकी मेन चीज़ है। जून 2020 तक कुल 8000 पद हैं लेखपाल के उत्तर प्रदेश के अंदर जो रिक्त पड़े हुए हैं और उन सभी पदों को एक साथ भरने की तैयारी शुरू हो गई है। और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने राजस्व परिषद से इन सभी पदों का ब्यौरा मांग लिया है। दोस्तों आगे पढ़ते हैं, राजस्व परिषद की, यहाँ से पढ़ते हैं, राजस्व परिषद की आयुक्त एवं सचिव ने मंडलायुक्त से आरक्षण नियमों का पालन करते हुए एक सप्ताह में भर्ती प्रस्ताव उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। दोस्तों ये इसकी मेन चीज़ है, फालतू टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जो मेन चीज़ है वो हमने पढ़ ली है। तो दोस्तों हम ये कह सकते हैं अब उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को ये भर्ती बहुत जल्दी दी जाने वाली है और इसका नोटिफिकेशन मेरे हिसाब से एक महीने के अंदर इसका नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी ने सभी पदों का ब्यौरा मांग लिया है। तो जितने भी छात्र लेखपाल भर्ती का इंतजार कई सालों से कर रहे हैं उनको एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी ये प्राप्त हुई है। और अपनी तैयारी को डबल ट्रिपल कर दीजिए, तैयारी बढ़ा दीजिए और आपके करीब फॉर्म भरने के चार से पाँच महीने के अंदर ये एग्ज़ाम आपका हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है और आशा करता हूं दोस्तों जितने ही बच्चे लेखपाल भर्ती की तैयारी मेहनत से करेंगे और उनका सिलेक्शन हो, ये मैं ऐसी आशा करता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं। दोस्तों अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए बेल आइकन बटन के ऑल पर क्लिक कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।